बिहार में नया मंत्री मंदल शपत ले चुका है और शपत लेने के कुछी घंटों के अंदर एक विवाद भी खड़ा हो गया है जो कानून मंत्री है जिन्होंने शपत लिए कानून मंत्री की कार्थिके सिंग अब उन्हीं के खिलाफ ऐसी जानकारी आ रही है कि वो तो कानू की नजरों में ही फरार है हमाएं साथ मौजूद है bjp के सान सा सुशील मोद्य जी और एक जानकारी निकल के सामने आ यह तो कोट में सरेंडर करने के बज़ाए वो शपत ले रहे थे और ये कौन कार्टिकेसिंग और कहा क्या मामला है तो ये अपरहन से जुड़ा एक मामला है दुजर चौदा का मामला है उस मामले में ये हाई कोट गया हाई कोट में भी हाई कोट क्वैस्ट कर दे उसका भी ये का हाथ है और अनन सिंग कौन है ये बिहार का बच्चा बच्चा जानता है इस अनन सिंग को वर्सों तक नितीज जी समरक्षन लिया बाद वे ललन जी से जगड़ा हो गया तो उसको जेल भीजवा दिया अभी जेल केंदर हैं उनकी मिम्री खतम हो गई और अब फिर दोस्ती हो तो कानून मंत्री को लिस्त्रे बनाए गया ताकि अनन सिंग किसे जुड़े तमाम जो मामले हैं या जो अन्य रास्टे जनता दल से जुड़े जो बहुबूली विधाय के सुरिंदर यादाव लारित यादाव रामानंद यादाव ये ऐसे तमाम लोगों पर से मुकदमों को धरी धरी खतम करा जा सके इसलिए उनको कानून मंत्री बना दिया जाए हम दो कली काता किस मंत्री मंदल में बहुबलियों की भरवार है एक मंत्री सिक्षा मंत्री बने चंदर शेकर जो 2019 में दिली हवाई एड़े पर 20 कार्तूस के साथ गिरिफतार किये गये थे तो ये जो सुरिंदर यादा उन पर पॉक्सो एक्ट के तहट मुकदमत चल रहा है उनके उपर किड्नेपिंग, एक्स्टॉर्शन, धोखा दड़ी, 420 से लेकर तमा मुकदमत चल रहे हैं तो जिन लोगों को नितीजी आपने मंत्री बनाया है वो कौन लोग को आप नहीं जानते ह और जिन लोगों के नाम से जिले के लोग थर-थर कापते सुरिंदर जाद हो जिब चलता है तो लोग डरते हैं, बाइंद हैं हो जाते हैं कि पता नहीं जो है और क्या होगा और वैसे बहुबलियों को बला कर करें कि हम कानून का राज काइम करेंगे सिख्ष कार्षी के सिंग अपनी सफाई में ये कह रहा है कि उनके किलावी जो मामले हैं आज के नहीं है, खुद चुनावायो को हलह नावा दिया गया ह है, मामला चल रहा है तो दोशी करा देने से पहले उनको कैसे आप मान सकते हैं यह दोशी सिंग कौन है कौन नहीं जानता है और उस अनन सिंग की बिजनस पार्टनर है यह उनके दाहिना हाथ है सारी चीजों का जेल जाने के नहीं संचालन कर रहे हैं तो देखें नितिज जी की सरकार में बहु बल्यूं का बुलबाला है और जातिय समिकरन का कोई संतुलन नहीं है मै निकल इस पर से विस्तार से का कि चालीस परसंट केवल माई से मिकरन के लोग हैं तो अब जो माई है वो इतना हवी हो जाएगा कि बिचारा जो अती पिछला और जो अन्य जातियां है उसको मैदान छोड़कर भागना पड़ेगा तो आप करें कि कार्थिके सिंग के बारे में भी ये जानकरी मुख्यमंति नितीश कुमार को भी थी उसके बावजूर इनको दिया गया जिससे की जो बाकी जिन चीजों का आप देकर कर रहे हैं वो चीज़ें साथ ही जा सकें मंत्री बनाने के पहले विजन इसकी रिपोर्ट ली जाती है सारी रिपोर्ट ली जाती है तब किसी को मंत्री बनाया जाता है कि वो कहीं सजाई आफ़ता तो नहीं है बाकी नहीं है तो यह नितीश को नहीं मालम था कि को नहीं करते है और यह तो उनका उन्हीं का इलाका है बक्तियार पूरबार मुकामा जहां से उचनाव लड़ते रहे वहां के एक एक आदमी को जानते है अनन्द सिंग को पंद्रब बीस साल तक वही समयक्षन देते रहे और बाद में जब किसी बात पर विवाद हो गया तो मुगदमें फसाक उनको जेल भेज़ दिया मेमरी खतम कर दिया अब फिर दोस्ती हो रही है तो इस लिए देखिए यह तो भी आगे आनो और उजागर होंगे मामले तिस सरकार में आधे दरजन से ज्यादा ऐसे मंत्री हैं जो दागी छवी के हैं जो बहुबली है जिन पर आप रादिक जिनका इतियास रहा है और जिनके नाम से दरते हैं मतलब यह कारतिके सिंग तक की मामला नहीं रुकेगा आपने तीन चार और भी नाम लिए है वो भी आएंगे मामले आगे धिरे धिरे हम लोग सारे चीजों की तो कि देखे रास्टे जनता दल का यही चरितर है उसकी पार्टी में राजवलब यादा होंगे साहब मंत्री के पास में जानकारी नहीं थी लेकिन उनको जानबूच के मंत्री बनाया गया जिससे कि कई और सारे मामले जो अन विधायकों पर जो अन मंत्रियों पर हैं उनको साधा जा सके और रही बात कार्थिके सिंकी तो उनके खिलाफ तो जब अदालत में वारेंट था तो ऐसे में जब उसी वक्त उनको अदालत में पेश होना था, वो मंतिपत की शपत कैसे ले रहे थे, अपने आप में कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं, अब बिहार के नए कानून मंत्री के उपर, सही होगी कैमरा परसन अजी चाको के साथ, अंकिर गुपताई विपी नियू झालत में यो झालत में विप दिवा की भालत में झालत में धी उनको कानून में जब ड़ परसना इस अविर बिबडित कैसे ले भालत में कना तरह ओूश्वा झालत में झालत में